भोपाल से खबर, जहाँ राजधानी में अनलॉक होते ही क्राइम बढ़ते जा रहे हैं। आपको बता दें, कोहेफिजा में से एक मामला सामने आया है। कोहेफिजा से दो मामले सामने आए हैं चेन स्नैचिंग के। एक बुजुर्ग महिला और एक युवती के साथ लूट की वारदात को अंजाम दिया गया। बता दें, महिला के साथ लूट का सीसीटीवी भी सामने आया है। वहीं बदमाशों पर डीआईजी ने बीस हजार का इनाम घोषित किया है। तो कोहेफिजा पुलिस आरोपियों की तलाश में जुटी हुई है। ये सीसीटीवी फुटेज सामने आया है, किस तरह से बदमाशों ने चेन स्नैचिंग की वारदात को अंजाम दिया और पुलिस अब लगातार जांच में जुटी हुई है। डीआईजी ने बीस हजार का इनाम बदमाशों पर घोषित किया है। तो तस्वीरों में हम देख सकते हैं किस तरह से एक महिला नजर आ रही है और बदमाश उसका पीछा करता है और फिर चेन स्नैच कर वहां से भाग जाता है। तो बताया जा रहा है कि जिस तरह से शहर अनलॉक की ओर बढ़ रहा है, क्राइम भी बढ़ता जा रहा है। दो मामले कोहेफिजा में सामने आए हैं चेन स्नैचिंग के, जिसमें एक बुजुर्ग महिला और एक युवती के साथ लूट की गई है। इधर धार में दिन दहाड़े चोरों ने एक बाइक चोरी की है। बाइक चोरी की घटना पास में लगे सीसीटीवी में कैद हो गई। बताया जा रहा है कि धामनोद थाना क्षेत्र के खलघाट में नेशनल का ये मामला है, जहां बाइक चोरी की घटना पास में लगे सीसीटीवी में कैद हुई है। बताया जा रहा है कि दिन दहाड़े चोरों ने इस वारदात को अंजाम दिया है।